स्टेब सट हेलो फ्रेंज मैं हूँ जितंदर और स्टेप सेट चैनल पर आपका स्वावत करता हूँ आज हम बात करेंगी प्लस्टिक बोटल मैंनिफेक्टरिंग बीजनस के बारे में सबसे पहले हम जानेंगे पेट बोटल के टाइप्स प्लास्टिक बोटल के टाइप्स और उसका मार्किट एरिया काहा पर है और सेगेंडरी प्लास्टिक बोटल मैनिफेक्शिंड में काम आने वाली मसिंद्री की कोस्ट और कितने टाइप्स की मसिंद्री होती है वो और थार्ड नमबर पे प्लास्टिक बोटल में काम आने वाले रो मटेल और उसकी कोस्ट किया है जैसा कि आप सब जानते हैं फ्रेंज्स मिन्टरल बाटर बोटल का अपयोग बड़े रूप में किया जाता है फुड और बेवरेज इंड़ेश्टि में रिफाइट ओल बोटल का और सौब ड्रिंग बोटल का पयोग बड़े रूप में किया जाता है प्लास्टिक के जार जिनका उपयोग मिन्टरिल बातल की सफलाई में यूज किया जाता है बट जार का प्लांट पेट बोटल के प्लांट से कोस्ली पड़ेगा फरदर अगर हम देखें तो और भी कई परकार की प्लास्टिक बोटल होती हैं जैसे कोस्मेटल को और फार्माइस्टिक बोटल जो डिफ्रेंट डिफ्रेंट सेप और कलर में आती हैं और अलग-अलग इंडिस्ट्री में यूज किया जाता है इनमें यूज की जाने वाली मसीनरी वारो मटरेल अलग होते हैं पलास्टिक बोटल मैनिफेक्शिर में दो अलग-अलग टाइप्स की मसीनरी यूज की जाती है मसीनरी का कॉंसेट पूरा तभी सबन में आएगा जब आगे रो मेटरेल का यूज देखेंगे पलान फर्स्ट की मसीन में पलास्टिक बोटल के प्रिफॉर्म्स का प्रोड़क्शन के जाता है Preforms के Production के लिए Plastic के छोटे-छोटे Granules यूज में लिए जाते है Plastic Preforms बनाने की मसीन 2,15,000,000 तक आती है मसीन की Price, Production, Capacity जितनी अधिक होगी उतनी ही उसी के अनुसा मसीन की Price अधिक होगी जैसे कोई मसीन 1 गंटे में 100 वतल का Production करती है उसकी Price कम होगी और दूसरी मसीन जो 1 गंटे में 1200 वतल का Production करती है उसकी Price अधिक होगी और मसीन किस साइज की वतल का Production कर रही है एक लिटर, दो लिटर या इससे अधिक उसके एक वेडिन मसीन की कोईस्ट गटेगी और बढ़ेगी Plant 2 की मसीन में Preforms को मसीन के साचे में डाल कर Plastic Bottle तियार की जाती है जिस Plant में Preforms से Bottle बनाए जाती है उसकी कोईस्ट आपको 5,5,5,3,5 वड़ेगी अगर आपके पास बज़र कम है तो आप किसी Supplier से Pet Bottle के Plastic Preforms खरीद कर Pet Bottle की Manufacturing स्टार्ट कर सकते हैं जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं इस तरह के Plastic Preforms पहले से तियार होते हैं जिनका उपयोग Plastic Bottle के Production में किया जाता है यह Final Product होता है मसीन की Specification जान लेते हैं मसीन की Production Capacity जो होगी यह Minimum 1 Liter तक की Bottle का Production कर सकती है और Minimum 30 ml की Bottle का भी कर सकती है और इसका जो Electrical System होगा यह 440 वॉल्ट 3 फेज निट्रिल और 0.5 HP AC मोटर से चलेगी Plastic के Preforms अगर आप किलो गराम के हिसाब से खरीटते हैं तो एक किलो प्रिफार्म की प्राइज एफ रोक सो रुपे हैं 11 गराम का एक प्रिफार्म होदा है मेंस लगबग एक रुपे पर बोटल फ्लास्टिक प्रिफार्म की प्राइज पढ़ेगी इस तरह से आप अपने बजट के अनुसार प्रिफार्म ड्रो मट्रेल खरीज सकते हैं आप जिस किसी सप्लायर से प्रिफार्म खरीदेंगे प्रिफार्म की प्राइज बोटल की साइज और कॉलायर की अनुसार कम ज़धा होगी यह डिपेंट करता है कि किस तरह की कॉलायर की बोटल आप मैनिफेक्टरिंग कर रहे हैं एक लिटर, दो लिटर या इससे अधिक, इसलिए रिक्वार्मेंट के अनुसार ही रो मेटरेल खरीदें। अगर आप बोतल के प्रिफॉर्म्स का प्रोड़क्शन खुद ही करना चाते हैं, तो जानते हैं, प्रिफॉर्म्स बनाने में कौन-कौन से रो मेटरेल यूज में लाए जाते हैं और रो मेटरेल की कोश्ट क्या पड़ती हैं। प्रिफॉंस बनाने के लिए प्लास्टिक के गर्णुल्स यूज में लाए जाते हैं जिन्हें पेट भी करते हैं इसका पूरा नाम पॉली एथलीन टेरेपेथलेट हैं ये पॉलिस्टर फेमिली का हैं ये डिफेंड डिफेंड टाइब के कलर और सेप में आते हैं कलरफुल अलग-अलग कलर की बोटल के प्रोड़क्शन में यूज में लाए जाते हैं प्लास्टिक गर्णुल्स की प्राइस एफ्रोक्स 40 रुपे से 100 रुपे हैं और डिफेंड करता है मटेल की क्वालिकल किया है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक, कमेंट और श हो जाए अगर आपको बिजनेस से रेलेक्टेड कोई प्रॉबलम है तो वीडियो के नीचे कमेंट करके बताए मैं आपकी पूरी हल्प परूंगा थैंक्यू थैंक्स पर वाचिंग